मित्रों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2024 में श्रावण अमावस्या कब है, जानिए दिन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है और अमावस्या तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, श्रावण मास में पड़ने वाली अमावस्या का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। हिंदी कैलेंडर के अनुसार श्रावण मास में पड़ने वाली अमावस्या को श्रावणी अमावस्या कहते हैं, क्योंकि इस माह से सावन महीने की शुरुआत होती है, इसलिए इसे हरियाली अमावस्या भी कहा जाता है। प्रत्येक अमावस्या की तरह ही श्रावणी अमावस्या पर भी पितरों की शांति के लिए पिंडदान और दान कर्म करने का महत्व है और पवित्र नदियों में स्नान किया जाता है और इस दिन पवित्र नदियों में स्नान भी किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि सावन का महीना भगवान भोलेनाथ का प्रिय महीना माना जाता है, इसलिए श्रावणी अमावस्या के दिन शिव परिवार के साथ साथ पीपल तथा आंवले के वृक्ष की भी पूजा की जाती है। श्रावणी अमावस्या के अवसर पर देश भर में अनेकों मेलों का आयोजन भी किया जाता है, जिसमें सभी वर्ग के लोग शामिल होते हैं। इन मेलों में धार्मिक पर्व का भी आयोजन होता है, जैसे कि हवन, अनुष्ठान, यज्ञों का आयोजन किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन अपने हल और कृषि यंत्रों का भी पूजन करने का रिवाज है। श्रावण अमावस्या के दिन पूजा पाठ करने व दान दक्षिणा देने का भी विशेष महत्व होता है। सावन के महीने में बारिश के आगमन से धरती का कोना कोना हरा भरा होकर खिल उठता है। क्योंकि श्रावण अमावस्या पर पेड़ पौधों को नया जीवन मिलता है और इनकी वजह से ही मानव जीवन सुरक्षित रहता है, इसलिए प्राकृतिक दृष्टिकोण से भी हरियाली अमावस्या का बहुत महत्व होता है।
इस दिन नदी, जलाशय या कुंड आदि में स्नान करें और सूर्य देव को अर्घ देने के बाद पितरों के लिए तर्पण करें। पितरों की आत्मा की शांति के लिए उपवास करें। हरियाली अमावस्या पर पीपल, बरगद, केला, नींबू, तुलसी आदि का वृक्षारोपण करना भी शुभ माना जाता है। इसके बाद किसी नदी या तालाब में जाकर मछली को आटे की गोलियां खिलाएं। अपने घर के पास चींटियों को चीनी या सूखा आटा खिलाएं। सावन हरियाली अमावस्या के दिन हनुमान मंदिर में जाकर हनुमान चालीसा का पाठ करें। साथ ही हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल चढ़ाएं। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। श्रावण अमावस्या के दिन अपने पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए पितृ तर्पण किया जाता है और अपने पूर्वजों के लिए उनके पसंद का खाना बनाकर उसे ब्राह्मणों को खिलाते हैं। और इसके अलावा इस भोजन को गाय, कौवा को भी खिलाया जाता है। श्रावण अमावस्या के दिन लोग भगवान शिव की विशेष रूप से पूजा करते हैं। इस अमावस्या के दिन शिव पूजन करने से घर में सुख, शांति और समृद्धि आती है। श्रावण अमावस्या के दिन उपवास भी किया जाता है। सुबह उठकर पवित्र नदियों में स्नान करके शुद्ध वस्त्र धारण करें। इसके बाद व्रत का संकल्प लेकर पूरे दिन निराहार रहते हैं। संध्या के समय सात्विक भोजन ग्रहण किया जाता है और उपवास खोला जाता है। सच्चे और शुद्ध तन मन से व्रत करने पर धन धान्य एवं वैभव की प्राप्ति होती है। धर्म स्थलों एवं पवित्र नदियों में स्नान करने के पश्चात ब्राह्मणों, गरीबों और असमर्थ लोगों की यथाशक्ति दान दक्षिणा देनी चाहिए। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2024 में श्रावण अमावस्या 4 अगस्त दिन रविवार को मनाई जाएगी। अमावस्या तिथि आरंभ होगी 3 अगस्त 2024 को दोपहर तीन बजकर तिरपन मिनट पर। अमावस्या तिथि समाप्त होगी 4 अगस्त 2024 को दोपहर चार बजकर पैंतालीस मिनट पर।